नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन, आपके साथ मैं उलक शर्मा। भारत और वेस्टइंडीज के बीच में पहला वनडे मैच एक तरफा रहा। आप वेस्टइंडीज ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 114 रन बनाए। जवाब में भारतीय टीम ने पांच विकेट तो खो दिए थे, लेकिन इसके बावजूद एक आसान जीत दर्ज की। अब दूसरा वनडे मैच खेला जाएगा उनतीस जुलाई को, उसी स्टेडियम में किंगस्टन ओवल में यह मैच खेला जाएगा जहां पे पहला वनडे मैच हुआ था। तो इस मैच की प्लेइंग 11 क्या होगी, इस मैच की पिच रिपोर्ट क्या कहती है, मौसम क्या कहता है, सबके बारे में बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले बातचीत कर लेते हैं दोनों ही टीमों की संभावित प्लेइंग 11 के बारे में। अगर भारत की संभावित प्लेइंग 11 के बारे में बातचीत की जाए तो इसमें फेरबदल हो वो बहुत ही कम चांसेस है। rohit sharma, शुभमन गिल आपको ओपन करते हुए दिखाई देंगे। इसके बाद virat kohli, सूर्य कुमार यादव, संजू सैमसन को क्या मौका मिलेगा या उनकी जगह आएंगे ईशान किशन, ये बहुत बड़ा सवाल है। इसके बाद hardik pandya, रविंद्र जडेजा, कुलदीप यादव, शार्दुल ठाकुर, सिराज बाहर हो गए हैं, उनकी जगह खेले थे मोहम्मद सिराज, माफ कीजिएगा मुकेश कुमार उनकी जगह खेले थे, और उसके बाद उमरान मलिक। तो ये भारत की संभावित प्लेइंग 11। वहीं अगर वेस्टइंडीज के बारे में बात की जीत की जाए तो Brandon King, Keacy Carty, Shimron Hetmyer, Shai Hope, Alick Athanaze, Michael Mayers, Romario Shepherd, Alzarri Joseph, Jayden Seales, Kevin Sinclair और ओशेन थॉमस इस मैच में हिस्सा ले सकते हैं। वहीं अगर आ, पिच रिपोर्ट के बारे में भी बात की जाए तो देखिए इस मैदान पर कुल 46 वनडे मैच खेले गए हैं, जिसमें 25 मौकों पर जो दूसरी टीम जो चेस करती है उसको जीत मिली है। और पिछली बार भी आपने देखा होगा कि पिछले मैच में भारतीय टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया था और आसानी से चेस कर लिया था। और पहले वनडे में यहाँ पे स्पिनर्स को मदद मिली थी, तो आप दूसरे वनडे में भी ये उम्मीद कर सकते हैं कि यहाँ पर स्पिनर्स का दबदबा होगा। अब जाते जाते मौसम के बारे में भी बातचीत कर लेते हैं। तो मौसम विभाग के अनुसार शनिवार को बादल छाए रहने की उम्मीद है। अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस, न्यूनतम 26 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। दूसरे वनडे में बारिश विलेन बन सकती है। पूरे मैच के दौरान बारिश की 50% जो संभावना वो जताई गई है। तो अब आपको पिच रिपोर्ट भी बताई, आपको दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग 11 भी बताई, यही नहीं आपको वेदर फोरकास्ट भी बताया गया। तो कमेंट बॉक्स में आप बताइए कि क्या दूसरे वनडे मैच में वेस्टइंडीज की टीम भारत को कुछ टक्कर दे पाएगी, या आपको लगता है कि जैसा पहला मैच गया था, जैसे टेस्ट सीरीज गई थी, वैसे ही दूसरा टेस्ट मैच भी एक तरफा जाएगा। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। इसके अलावा संजू सैमसन को मौका मिलने वाला है या नहीं मिलने वाला है, यह भी बताइए। वहीं अगर आपने अब तक न्यूज़ नेशन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।